लास्ट एपिसोड में आपने देखा कि सारिका के मायके से आए हुए कपड़ों की भी विद्या फोटो ले लेती है और उसी के जैसे कपड़े ले आती है। सारिका समझ गई थी कि उसकी सास अपनी नकल करने वाली आदत नहीं बदलने वाली। वहीं विद्या खाने पीने की चीजों में भी सारिका की नकल करती है, जिस वजह से उसकी तबीयत खराब हो जाती है, लेकिन फिर भी वो अपनी आदत पर कायम रहती है। अब आगे। तो उस दिन संडे था और सब लोग घर पर ही थे। बहू, मुझे तो दलिया ही बना दे, पेट तो सही ही नहीं हो रहा। ठीक है मम्मी जी।
अच्छा, दलिए के बाद आज क्या खाओगी तुम? पिज्जा या गोलगप्पे या कुछ और?
ज्यादा मत बोलिए।
तो खा लीजिए ना मम्मी, फिर क्या हुआ? आप ही तो कह रही थी कि ये सब खाने से कुछ नहीं हुआ।
हाँ वो तो है ही, ये तो तेरे पापा की नजर लग गई मुझे।
एक तो नजर बहुत लगती है, कभी तुम्हारी सुंदरता को, कभी तुम्हारे पेट को। <laughs>
अब क्या करूं, भगवान ने मुझे बनाया ही ऐसा है।
बिल्कुल रूपवती और नकलची। <laughs>
हाय, पेट में गुड़गुड़ होती जा रही है, होती जा रही है। अब मम्मी जी इतना कष्ट तो सहना ही पड़ेगा। अब मैं नहाने जा रही हूँ। सारिका जरा मेरी अलमारी से साड़ी निकाल दे, जैसी तूने पहनी है वैसी ही। लेकिन मम्मी जी ये तो बहुत भारी साड़ी है, आपकी तबीयत ठीक नहीं है, कुछ भी सिंपल सा पहन लीजिए। नहीं नहीं,
अरे भाग्यवान, क्यों बेचारी बहू की नकल करती रहती हो?
रहने दीजिए पापा जी, मम्मी जी आप नहा लीजिए, मैं साड़ी निकाल कर रख देती हूँ। साजन ये सब गौर से देख रहा था, तभी उसको एक आइडिया आता है।
सारिका आज संडे है, मुझे जरा मार्केट जाना है, तुम तैयार हो जाना, साथ चलेंगे।
ठीक है। तो शाम के वक्त साजन और सारिका बाजार चले जाते हैं और साजन सारिका को कपड़ों की दुकान में ले जाता है। हम यहाँ क्यों आए हैं? यहाँ तो लेडीज कपड़े हैं।
हाँ तो तुम्हारे लिए ही कपड़े लेने हैं।
नहीं नहीं, मुझे कुछ नहीं चाहिए, अभी तो शादी हुई है, इतना कुछ है मेरे पास।
अरे मेरी भोली बीवी, तुम मेरी बात नहीं समझ रही।
क्या समझना है?
हम तुम्हारे लिए वेस्टर्न ड्रेस या फ्रॉक्स वगैरह ले लेते हैं, फिर देखते हैं मम्मी कैसे नकल करती हैं तुम्हारी। <laughs>
<laughs> ये तो बहुत अच्छी बात है, लेकिन ये सब थोड़ी ना पहनूंगी मैं।
कुछ नहीं होता, मेरे घर में सभी फ्रैंक है, तुम्हें कोई कुछ नहीं कहेगा।
अच्छा ठीक है। तो साजन और सारिका वहां से कुछ शॉपिंग करके वापस आ जाते हैं। अब तक विद्या की तबीयत ठीक हो गई थी। विद्या साजन के हाथ में पकड़े हुए कैरी बैग्स देखकर दुकान पहचान जाती है। अरे इस दुकान पर तो साड़ी सूट मिलते ही नहीं है।
हाँ मम्मी, तभी तो इस दुकान पर गए थे।
तो क्या लाए हो?
मम्मी मैंने सारिका को कुछ कपड़े दिलवा दिए हैं।
पर अभी कपड़ों की क्या जरूरत थी, शादी के इतने सारे कपड़े तो पड़े हैं। मम्मी जी मैंने भी इनको बहुत कहा था, लेकिन ये सुने तब ना।
बस मम्मी मेरा मन था कि सारिका ऐसे कपड़े पहने, इसलिए मैंने दिलवा दिए।
अच्छा, क्या दिलवाया है, जरा दिखा तो। फिर साजन कपड़े दिखाता है, उसमें सिर्फ फ्रॉक और जीन्स टॉप थे। ये तो अंग्रेजों वाले कपड़े हैं।
हाँ मम्मी, आजकल तो सब चलता है।
हाँ हाँ, मुझे तो कोई दिक्कत नहीं है, कुछ भी पहनो। तो साजन और सारिका अपने कमरे में चले जाते हैं।
ओहो, अब तो मुझे भी शॉपिंग करनी पड़ेगी, ऐसे ही कपड़े लेने पड़ेंगे। तभी विद्या अपने पति किशन के पास जाती है। सुनिए जी, जरा मुझे बाजार का काम है, मेरे साथ चलिए।
लेकिन कहाँ?
ज्यादा सवाल जवाब मत कीजिए, बस चलिए।
कहीं तुम फिर से कोई खाने पीने की तो बात नहीं कर रही। मैं आज कहीं नहीं लेकर जाऊंगा खाने के लिए।
कुछ नहीं खाऊंगी, कोई सामान लेकर आना है।
अच्छा चलो।
तो विद्या अपने पति किशन के साथ उसी दुकान पर पहुंच जाती है।
अरे भाग्यवान, इस दुकान पर क्या लेने आई हो?
कपड़े लेने आई हूँ जी, दिखता नहीं है?
लेकिन ऐसे कपड़े तो तुम पहनती ही नहीं हो।
तो क्या हुआ, पहन तो सकती हूँ ना, आपको कोई समस्या है क्या?
नहीं नहीं, मुझे क्या समस्या होगी, भले तुम मिनी स्कर्ट पहनना।
तो फिर चुपचाप खड़े रहिए, मुझे लेने दीजिए। तो विद्या दुकान से कुछ फ्रॉक्स और जीन्स टॉप ले लेती है, बिल्कुल वैसे ही जैसे सारिका के थे। अगले दिन सुबह, सारिका बेटा, आज हमें मंदिर जाना है, आज तू वो जीन्स या फ्रॉक मत पहनना। ठीक है मम्मी जी। आज हम दोनों एक जैसी साड़ी पहनेंगे, फिर मंदिर चलते हैं, जा नहा ले। ठीक है। अच्छा जरा बात सुन, वो जो तू फ्रॉक लाई है वो तो थोड़ी घुटनों तक है, उसमें तो थोड़ी थोड़ी टांगे भी तो दिखेंगी। हाँ मम्मी जी, वो तो दिखेंगी। अच्छा। हाँ, पर क्या दिक्कत है, टांगों पर तो वैक्स की हुई है मैंने। हाँ फिर ठीक है, ऐसे तो गंदा लगता है। तो इसके बाद सारिका और विद्या नहा धोकर तैयार होकर एक जैसी साड़ी में मंदिर पहुंच जाते हैं। वहां भी सब लोग उन्हें देखकर हंस रहे थे और बातें कर रहे थे। देखा मम्मी जी, सब लोग कैसे हंस रहे हैं। अरे छोड़ो, लोगों की तो आदत है, हम तो खुश हैं ना। हाँ हाँ, बहुत ही खुश हूँ मैं। तो दोपहर के वक्त सारिका अपने कमरे में आराम कर रही थी और विद्या किसी बात से बेचैन थी। अब सारिका तो फ्रॉक पहनेगी, उसने तो वैक्स करवा रखी है, लेकिन मेरा क्या? तभी विद्या अपनी साड़ी थोड़ी सी ऊपर करती है और उसकी टांगों पर बाल होते हैं। ऐसे में फ्रॉक पहन लूंगी तो कितना गंदा लगेगा, मैं भी वैक्स करा ही लेती हूँ। तो विद्या दोपहर में ही पार्लर पहुंच जाती है।
जी आंटी जी, क्या करवाना है?
बेटा जरा मेरी टांगों पर वैक्स कर दे। तो पार्लर वाली लड़की उसकी टांगों पर वैक्स लगाकर जैसे ही पट्टी खींचती है, वैसे ही विद्या जोर से चीख मारती है। हाय रे, ये क्या कर रही है?
आंटी जी, वैक्स में तो ऐसे ही होता है।
हाय राम, ये तो सजा है।
<laughs> कुछ नहीं होता आंटी जी, अभी ठीक हो जाएगा।
तो जैसे जैसे लड़की वैक्स करती जाती है, वैसे वैसे विद्या जोर जोर से चीख मारती जाती है। चाहे जो हो जाए, चाहे जितनी मर्जी दर्द हो जाए, वैक्स तो करवा कर ही रहूंगी। आखिर चीखते चिल्लाते हुए विद्या काम पूरा करवा लेती है, लेकिन विद्या की टांगें एकदम लाल हो गई थी। अरे ये क्या, मेरी टांगें इतनी लाल क्यों हो गई?
ये तो थोड़ी देर के लिए हुई है आंटी जी, कई बार हो जाती है, पर ठीक हो जाएगी।
और ना ठीक हुई फिर बड़ी जलन हो रही है।
ये ठीक हो जाएगा, देखना आप।
अच्छा ठीक है।
तो विद्या घर आ जाती है। उसकी टांगों पर काफी ज्यादा खुजली हो रही थी।
ओहो, खुजली हो रही है बहुत, पर चलो अब तो फ्रॉक पहनूंगी मैं भी।
रात भर उसकी टांगों पर खुजली होती रहती है। सारिका भी ये देख रही थी कि विद्या टांगों को खुजला रही है। अगले दिन सुबह विद्या अपनी बहू के तैयार होने का इंतजार करती है।
अरे कब आएगी बहू तैयार होकर, फिर मैं भी जल्दी से तैयार हूँ।
तो कुछ देर बाद सारिका जीन्स टॉप पहनकर आ जाती है। अभी तक भी विद्या अपनी टांग पर खुजली कर रही थी। अरे मम्मी जी क्या हुआ, कल से देख रही हूँ खुजली किए जा रही हैं।
कुछ नहीं, ऐसे ही हो रही है। पर तूने जीन्स क्यों पहन ली? मैंने तो सोचा फ्रॉक पहनेगी।
हाँ मम्मी जी, वो फिर कभी पहन लूंगी।
नहीं, तू ऐसे कर, कपड़े बदल कर आ, फ्रॉक पहन, मैं तुझे फ्रॉक में देखना चाहती हूँ।
कल पहन लूंगी ना मम्मी जी।
नहीं नहीं बेटा, आज ही पहन।
अच्छा ठीक है, मैं बदल कर आती हूँ। तभी सारिका कुछ देर में फ्रॉक पहन कर आ जाती है और वो काफी सुंदर लग रही थी।
बिल्कुल गुड़िया लग रही है मेरी बहू।
Thank you mummy जी।
चलो मैं भी नहा कर आती हूँ।
ठीक है। वहीं सारिका मन ही मन खुश हो रही थी। शुक्र है आज तो मम्मी जी फ्रॉक नहीं पहनेंगी, साजन ने तो बहुत अच्छा आइडिया दिया है। कुछ ही देर में विद्या तैयार होकर आती है और फिर से सारिका की आंखें फटी की फटी रह जाती हैं। विद्या ने वही फ्रॉक पहनी हुई थी, साथ ही जोर जोर से अपनी टांगें खुजला रही थी।
सरप्राइज बहू!
हे भगवान मम्मी जी, अब ये आप कब ले आई?
अरे कल तेरे पापा जी के साथ बाजार गई थी ना, दुकान का तो मुझे पता ही था, फिर मैं भी ले आई।
क्या मम्मी जी, अब तो मैंने हार ही मान ली है सच में।
हाँ हाँ, मैं सास हूँ तेरी, मुझसे तो हार मान ही ले। <laughs>
और ये क्या, आपने टांगों पर वैक्स करवाई है क्या?
तू पूछ मत बेटा, जान निकल गई थी मेरी, लेकिन ये सब तो करवाना ही था, तूने भी तो करवाई थी।
लेकिन देखिए एलर्जी हो गई है, इसलिए कल से आप खुजली किए जा रही थी।
हाँ, फिर तुझे बताया नहीं, सरप्राइज जो देना था।
मैं तो तंग आ गई हूँ आपके सरप्राइज से, अपनी टांगों की हालत तो देखिए।
क्या करूँ, बड़ी खुजली आ रही है।
जाइए बाबा के पास, ठीक कर देंगे।
ना ना, ऐसा लग रहा है किसी ने खुजली वाला पाउडर लगा दिया है।
विद्या लगातार अपनी टांगें खुजला रही थी, जिससे उसकी टांगों पर हल्का हल्का खून भी आ रहा था।
हाय रे, मर गई मैं, कब ठीक होंगी? ऐसे वैक्स करी है उस कलमुही ने।
<laughs> अच्छा है, मजा आया ना, और कीजिए मेरी नकल।
कोई बात नहीं, मैं कुछ लगा लेती हूँ इस पर।
तो इस तरह विद्या सारी परेशानियां मोल लेकर भी अपनी बहू सारिका की नकल करना नहीं छोड़ रही थी। आखिर कहाँ रुकने वाली थी विद्या की ये आदत? कैसे सारिका उसकी इस आदत को छुड़वाएगी? देखते रहिए नकलची सास के अगले एपिसोड में। Thanks for watching.